Hi this is Deepika welcome to hashtag bcpskvclasses. आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास-9th एक्सरसाइज 1.1 से question number 4। State whether the following statements are true और false. Give reason for your answers. That means इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कुछ स्टेटमेंट्स हमें गिवन है जिसमें हमें बताना है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फिर फॉल्स है और हमें उनका रीजन भी देना है। फर्स्ट है हमारे पास every natural number is a whole number. क्या हर नेचुरल नंबर होल नंबर होता है? तो देखिए पहले हम देख लेते हैं कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं। नेचुरल नंबर हम मैं एन से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, 1 2 3 4 5 एंड सो ऑन। और हमारे पास होल नंबर्स क्या होते हैं? होल नंबर्स हमारे होते हैं 0 1 2 3 4 और ये सारा ऐसे चलता ही जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो सकता है, जो नेचुरल नंबर है 1 2 3 4 5 ये होल नंबर्स में आ रहे हैं ना, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, आंसर में लिख देंगे ट्रू। हमसे कहा है इसका रीजन देने के लिए, तो हम लिखेंगे the collection of whole numbers contains all natural numbers. और ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर। ये मैंने रफ वर्क के लिए आपको समझाने के लिए बताया। हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे। सेकंड पार्ट में हमें गिवन है every integer is a whole number. क्या हर इंटीजर होल नंबर होता है? इंटीजर देख लेते हैं क्या होते हैं। इंटीजर हमारे होते हैं which is represented on number line, जिसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं किस पर, नंबर लाइन पर। अब नंबर लाइन पे हमारे पास जो भी होते हैं, जो नंबर्स होते हैं, आपको पता है एक तो जीरो होता है, इस तरफ हमारे क्या होते हैं, पॉजिटिव नंबर्स होते हैं 1 2 3, और यहाँ पे होते हैं हमारे negative number minus one minus two. ये तो हो गए इंटीजर्स जो हम यहाँ पर नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और दूसरा हमसे क्या पूछा है, whole numbers, whole number 0 1 2 3 4। तो हमसे यहाँ पे पूछा है every integer is a whole number, क्या हर इंटीजर होल नंबर हो सकता है? अब देखिए होल नंबर में माइनस वाली डिजिट तो नहीं आती, तो आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स। जैसे यहाँ पे कोई भी मैं माइनस का ले लेती हूँ, या माइनस टू ले लो, माइनस वन ले लो, मैं यहाँ पे माइनस वन लिख रही हूँ, minus one is an integer. Minus one जो है वो एक इंटीजर तो है but not a whole number, लेकिन ये एक होल नंबर नहीं है।
इस क्वेश्चन का थर्ड पार्ट हमें गिवन है every rational number is a whole number. क्या हर रैशनल नंबर होल नंबर होता है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात करते हैं रैशनल नंबर कौन से होते हैं। Rational number which is represented by in P by Q form, जिनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। बट कंडीशन हमारी ये होती है कि Q is not equal to zero, Q zero नहीं होना चाहिए। रैशनल नंबर क्या हो गया, जैसे कि मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिख लिया two by three, three by four, four upon five, ये हमारे रैशनल नंबर है क्योंकि ये पी बाई क्यू की फॉर्म में है। और हमारे पास होल नंबर क्या होते हैं, whole number zero, one, two, three, four, ये हमारे होल नंबर है। अब देखिए अगर मैं किसी के डिनोमिनेटर में वन लगा देती हूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता, टू अपॉन वन का मतलब क्या होता है, टू होता है, तो ये होल नंबर है। लेकिन whole number P by Q की फॉर्म में नहीं लिख सकते आप। टू अपॉन थ्री है, थ्री अपॉन फोर है, फोर अपॉन फाइव है, ये हमारे होल नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि होल नंबर के अपॉन में क्या लिख सकते हैं, ओनली वन, लेकिन हमारे पास और कोई डिजिट होल नंबर के अपॉन में नहीं लग सकती है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ये स्टेटमेंट हमारी फॉल्स है। मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल लिख रही हूँ two upon three is a rational number but not a whole number, not a whole number. ये वाला काम मैंने आपको समझाने के लिए बताया और यही हो गया हमारा आंसर।